दोस्तों, आपके बार बार मैसेज आते हैं कि सर हरियाणा पुलिस की नई भर्ती कब आएगी? तो चेयरमैन साहब ने कल इंटरव्यू दिया है और वो बार बार इंटरव्यू देते रहते हैं, जानकारी आती रहती है। लेकिन आपको मैंने पहले भी बताया था कि हरियाणा पुलिस में सोलह हज़ार पोस्ट वैकेंट हैं और ये कल इंटरव्यू लिया गया है, चैनल है एम डी टू रीडर के नाम से, वहाँ से उन्होंने इंटरव्यू लिया है। और मैं आपको यानी चेयरमैन साहब के माध्यम से ही आपको इसमें ऑडियो सुनाऊंगा उनकी, तो आपको पता लग जाएगा कि हरियाणा पुलिस की भर्ती आएगी या नहीं आएगी, कितनी पोस्ट वैकेंट है। और साथ के साथ इस वीडियो में आपको ये भी बताऊंगा कि जो पुरानी भर्तियां हुई हैं, क्या उनकी जिन्होंने फेक नंबर लिए हैं, जैसे ग्रुप डी की भर्ती है या फिर आपकी हरियाणा पुलिस की भर्ती है या फिर किसी दूसरे डिपार्टमेंट की भर्ती है, क्या उनकी जाँच होगी या नहीं होगी। तो मतलब कि दो बड़ी खबर है इस वीडियो में, तो आप सभी इस वीडियो के साथ एंड तक बने रहें।
बिल्कुल, हरियाणा के शेड्यूल के हिसाब से जो पर मतलब उन्होंने बनाया हुआ है कि इतने लोगों पे इतने सिपाही चाहिए, तो उसके हिसाब से तो अभी भी सोलह हजार पुलिस के मेल कांस्टेबल चाहिए हरियाणा में। तो मेरे को लगता है कि पुलिस की भर्ती तो शायद हर साल हो, कि ये नहीं है कि अब तीन साल ना हो। तो मेरे को ऐसा लगता है कि हर साल ही पुलिस की भर्ती होगी, जो रिक्वायरमेंट है पुलिस विभाग की उसके हिसाब से।
तो यानी कि यहाँ से आपने खुद सुना है कि हर साल पुलिस की भर्ती होनी चाहिए और क्योंकि वैकेंसी ज़्यादा ही वैकेंट है, लगभग सोलह हज़ार वैकेंट है। अब मैं आपको इसमें दूसरी खबर और इसके बारे में देता हूँ। जो दूसरी खबर है कि जो पुरानी भर्तियाँ हैं, क्या उनकी वेरिफिकेशन होगी जिन्होंने फेक नंबर लिए या नहीं होगी, तो ये भी सुन लेते हैं इस वीडियो में साथ के साथ।
हमने सरकार को लेटर लिखा है कि अगर वो पुरानी भर्तियों पर जिनकी ज्वाइनिंग हो चुकी है, बच्चों ने ज्वाइन कर लिया है, उनकी भी सोशो इकोनॉमिक के नंबरों की जांच कराना चाहें तो वो करा सकते हैं। तो ये सरकार के पाले में गेंद है Hsscgk जब।
तो आपने सुना कि ये यानी सरकार का काम है, लेटर भी लिख दिया गया है कि अगर आप चाहते हैं तो जांच हो सकती है। तो यानी कि दो बड़ी खबर है इस वीडियो में। वैसे मैंने आपको शॉर्ट तरीके में समझाने की कोशिश की है और आप बार-बार मैसेज कर रहे थे, उसके अकॉर्डिंग हमने ये वीडियो बनाई है। अगर आपको थोड़ा सा भी विश्वास है कि भर्ती आएगी तो आप अपने एग्जाम की तैयारी करते रहें। और साथ के साथ मैं आपको ये भी बता रहा हूँ इस वीडियो में, हरियाणा पुलिस और एजुकेशन डिपार्टमेंट की भर्तियों को छोड़कर यानी कि सभी भर्तियां सीईटी के माध्यम से होंगी, चाहे वो जेई की भर्ती है या फिर कोई कैसी भी कोई भी भर्ती है, केवल दो भर्तियों को छोड़कर, यानी कि एक तो एजुकेशन डिपार्टमेंट और दूसरा आपका हरियाणा पुलिस, ये आपकी सीईटी में नहीं होंगी। और हर साल ये भर्तियां होना जरूरी है, खासकर हरियाणा पुलिस की, तो जैसे चेयरमैन साहब ने बताया है। तो फिलहाल के लिए बस इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो आप इसे लाइक और शेयर करें और जो नए साथी चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। और आप सभी ने इस वीडियो को यहाँ तक देखा, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।